SSC के ऊपर मैंने ऑलरेडी दो वीडियो बनाई है, जिसमें मैंने आपको SSC MTS के बारे में बताया, जिसमें आप 10th के बाद सरकारी नौकरी पा सकते हैं, और SSC CHSL के बारे में बताया, जिसमें आप 12th के बाद सरकारी नौकरी पा सकते हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे SSC CGL के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में आपको SSC CGL से रिलेटेड सारी जानकारी बिल्कुल डिटेल में बताई जाएंगी, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में हम लोग क्या क्या बातें करेंगे। तो देखो, इस वीडियो में आपको बताऊंगा SSC CGL के लिए क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, और उसके साथ साथ आपके परसेंटेज कितने होने चाहिए, आपकी स्ट्रीम क्या होनी चाहिए, SSC CGL का एग्जाम Pattern क्या होता है, कितने पोस्ट होते हैं SSC CGL में, और आपकी सैलरी क्या होती है। तो बहुत तरीके की इंपॉर्टेंट बात आपको इस वीडियो में बताई जाएंगी। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप SSC CGL का एग्जाम क्लियर कर सकते हो तो आप सीबीआई में जा सकते हो, आप इनकम टैक्स ऑफिसर बन सकते हो, आप नारकोटिक्स डिपार्टमेंट में जा सकते हो, यानी कि आपका करियर बहुत अच्छा हो सकता है। बहुत सारे करियर ऑप्शन होते हैं SSC CGL को क्लियर करने के बाद। SSC CGL, SSC यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन और सीजीएल यानी कि कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल। तो अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको कम से कम ग्रेजुएट होना जरूरी है, लेकिन अगर आप ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में भी हैं तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बारी आती है कि आपकी स्ट्रीम कौन सी होनी चाहिए। मेरे दोस्तों आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपका स्ट्रीम से कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। आप किसी भी स्ट्रीम से हैं तो आप SSC CGL के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब एक और चीज़ जो आपके मन में आ रही होगी कि कितने मार्क्स होने चाहिए, ट्वेल्थ में कितने परसेंटेज होने चाहिए, ग्रेजुएशन में कितने परसेंटेज होनी चाहिए, तो आपको मैं बता दूं कि आपको परसेंटेज की भी बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप बस सिर्फ पास भी हैं तब भी आप इसके लिए एलिजिबल है, आप अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं एज की कि क्या एज होगी जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए, एससी एसटी सभी कैटेगरी के लिए। तो देखो भाई, अगर हम एज की बात करें तो SSC CGL की जो एज होती है वो 18 साल से लेकर 32 साल के बीच होती है। लेकिन दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान रखनी चाहिए कि एसएससी में बहुत तरीके के पोस्ट होते हैं। SSC CGL में करीब 30 के करीब पोस्ट होते हैं और सभी में 18 से लेकर 32 साल तक एज लिमिट नहीं होती है। किसी किसी में 18 से लेकर 27 साल तक होती है, किसी किसी में 18 से लेकर 30 साल तक होती है। तो डिपेंड करता है कि आप कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। कि जब आप फॉर्म अप्लाई करोगे उस टाइम आपको चुनना पड़ता है कि आप कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो आपके पोस्ट के अकॉर्डिंग आपकी एज लिमिट होगी। ये जो एज लिमिट है ये जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए है। अगर आप ओबीसी से आते हैं तो आपको 3 साल का एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा। अगर आप एससी और एसटी कैटेगरी से आते हैं तो आपको 5 साल का एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा। तो ये बातें हो गई। अब हम बात कर लेते हैं एग्जाम Pattern के। तो दोस्तों जो SSC CGL का एग्जाम होता है आपको 4 स्टेज में होता है, tier 1, tier 2, tier 3 and skill test. तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं टीयर 1 के बारे में। दोस्तों टीयर 1 में 100 क्वेश्चंस होते हैं और इसके मार्क्स जो होते हैं 200 मार्क्स के होते हैं और इसके लिए आपको 1 घंटे का समय मिलता है। टीयर 1 में आपको बेसिकली 4 टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, जनरल इंटेलिजेंस या फिर रीजनिंग, Quantitative aptitude, English comprehension and general awareness. ये चारों पार्ट से 25-25 क्वेश्चन आते हैं, टोटल क्वेश्चन 100 और टोटल मार्क्स आपके हो गए 200 मार्क्स, जिसके लिए एक घंटे का समय मिलेगा। और उसके साथ साथ ये एमसीक्यू टाइप होता है, यानी कि एक क्वेश्चन के चार ऑप्शन रहेंगे और आपको सही ऑप्शन सिलेक्ट करना पड़ेगा। और उसके साथ साथ ये जो एग्जाम होता है टीयर 1, ये आपको ऑनलाइन मोड में होता है। अगर आप टीयर 1 क्लियर कर लेते तो आप पहुंचोगे टीयर 2 में। टीयर 2 में भी आपको चार पार्ट होते हैं, लेकिन दोस्तों आपको इसमें दो पार्ट जो कंपलसरी होते हैं और दो पार्ट ऑप्शनल होते हैं। जो दो पार्ट कंपलसरी है वो है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, जिसमें आपको 100 क्वेश्चन रहेगा 200 मार्क्स का, और जो सेकंड है जनरल अवेयरनेस, इसमें भी आपको 100 क्वेश्चन रहेंगे 200 मार्क्स के। उसके अलावा इसमें दो पार्ट और होते हैं, एक स्टैटिक्स का होता है और एक फाइनेंस अकाउंटेंसी का होता है। दोस्तों अगर आप इन्वेस्टिगेटर एंड कंपाइलर के लिए पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको इसमें स्टैटिक्स वाला भी देना पड़ेगा। और उसके अलावा अगर आप असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो इसमें आपको फाइनेंस अकाउंटेंसी का भी पेपर देना होगा। और अगर आप इन दोनों पोस्ट यानी कि इन्वेस्टिगेटर एंड कंपाइलर और असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए अप्लाई नहीं करो, इसके अलावा बहुत सारे पोस्ट है, अगर आप उन सभी के लिए अप्लाई करो तो टीयर 2 में आपको बस दो ही पेपर देने होंगे, एक आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का और जनरल इंग्लिश का। अगर आप सिर्फ दो पेपर दे रहे हो तो ये आपका 400 मार्क्स का हो जाएगा और इसमें आपको 2 घंटे का समय मिलता है और इसमें आपको निगेटिव मार्किंग भी होती है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और उसके साथ साथ टीयर 2 भी आपको एमसीक्यू टाइप होता है और ऑनलाइन मोड में होता है। आप टीयर 2 क्लियर कर लेते हो और टीयर 3 में आते हो तो जो टीयर 3 एग्जाम होता है ये आपको डिस्क्रिप्टिव टाइप होता है, यानी कि थ्योरेटिकल टाइप। इसमें आपको एसे राइटिंग और लेटर राइटिंग होती है, ये आपको ऑफलाइन मोड में होता है। ये 100 मार्क्स का होता है और आपको इसके लिए एक घंटे का समय मिलता है। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में से कोई एक लैंग्वेज में आप ये एग्जाम दे सकते हैं। टीयर 1, टीयर 2 और टीयर 3 ये दोनों क्लियर कर लेने के बाद बारी आती है स्किल टेस्ट की। ये जो स्किल टेस्ट होता है ये सभी पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं होता है, कुछ कुछ पोस्ट में ये स्किल टेस्ट का एग्जाम होता है लेकिन बहुत सारे पोस्ट में एग्जाम नहीं होता। यानी कि अगर आपने ऐसा पोस्ट चुना है जिसमें स्किल टेस्ट की जरूरत नहीं है तो बस आपको एक तरीके से तीन ही एग्जाम देने पड़ेंगे, टीयर 1, टीयर 2, टीयर 3। अगर आप इन तीनों को क्लियर कर लेते हो तो उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल वगैरह जो होना होगा होगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं SSC CGL के पोस्ट के बारे में और उनकी सैलरी के बारे में। दोस्तों SSC CGL में बहुत सारे पोस्ट होते हैं, 30 पोस्ट होते हैं। जो स्टूडेंट जिस तरीके के जिसके मार्क्स आते हैं, जिस तरीके से उनकी मेरिट बनती है, उस अकॉर्डिंग उनको पोस्ट दिया जाता है। जितने भी पोस्ट हैं मैं आपको अगर अभी बोल के समझाऊंगा तो आपको समझ भी नहीं आएगा और बोरिंग भी लगेगा सुनने के लिए, इसलिए वो सारे पोस्ट को मैं आपको कमेंट में लिख के उसे पिन कर दूंगा, आप वहां से पढ़ सकते हो। और उसके साथ साथ SSC CGL का जो बेस्ट पोस्ट होता है उसके बारे में आपको भी बताऊंगा और उनकी सैलरी के बारे में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले वीडियो को अभी तक देख रहे हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए जान लेते हैं SSC CGL का जो बेस्ट पोस्ट होता है। दोस्तों जो टॉप 2 पोस्ट है, सबसे पहले तो असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और उसके बाद असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर, और इसकी सैलरी बहुत ज़्यादा होती है जो कि आपको अभी मैं बताने वाला हूँ। इसके अलावा बहुत सारे पोस्ट होते हैं, तो जैसे कि मैंने बोला कि आपको कमेंट में लिख के या फिर डिस्क्रिप्शन में लिख के उसको पिन कर दूंगा, आप वहाँ से जाके देख सकते हो।
तो दोस्तों अगर हम सैलरी की बात करें तो जैसे कि आपको पता ही कि इतने सारे पोस्ट है तो सबकी सैलरी तो सेम हो नहीं सकती। देखो अगर आप SSC CGL में क्वालिफाई कर जाते हो, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन वगैरह हो के आपकी पोस्टिंग हो जाती है, तो जो आपकी मिनिमम सैलरी होगी वो दोस्तों करीब फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ होगी और जो मैक्सिमम सैलरी होगी आपकी वो करीब सिक्सटी एट थाउजेंड या फिर सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ होगी। अगर हम असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर की बात करें तो इन दोनों की सैलरी सबसे ज़्यादा होती है। इनकी सैलरी करीब सिक्सटी एट थाउजेंड कुछ रुपीज़ होती है, sixty eight thousand seven hundred ऐसे ही कुछ होता है अभी के अकॉर्डिंग। आने वाले टाइम में ये सैलरी और बढ़ेगी। तो जैसे कि एक आइडिया लग गया कि चवालीस हज़ार रुपये से लेके सत्तर हज़ार रुपये तक की आपकी सैलरी हो सकती है। डिपेंड करता है कि आपकी पोस्टिंग किस लेवल पे है, आप किस शहर में है, मेट्रो सिटी में है या फिर छोटे शहर में, इन सभी के अकॉर्डिंग आपकी सैलरी थोड़ी बहुत वेरी कर सकती है। तो दोस्तों SSC CGL आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक अभी तक नहीं किया तो कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।